आज बना रही हूँ Guest स्पेशल थाली, क्योंकि आज आ रहे हैं आशीष के चाइल्डहुड फ्रेंड जो कि हमारे होम टाउन झारखंड से ही आ रहे हैं। और ये थाली बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। बहुत ही इजी रेसिपी मैंने बनाई है, लेकिन इसका जो टेस्ट है बहुत ही अलग होता है। आप कभी भी ट्राई कर सकते हैं अगर आपके घर Guest आ रहे हो या फिर आपको कुछ स्पेशल खाने का मन कर रहा हो, तो ये यूनिक सी थाली आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो मैं यहाँ पर एक सब्ज़ी बनाने वाली हूँ और हाँ, आज पनीर वगैरह नहीं बनाने वाली हूँ, क्योंकि जनरली क्या होता है कि जब हम वेज थाली सोचते हैं तो हमेशा पनीर ही बनता है, लेकिन आज मैं पनीर नहीं बना रही हूँ, आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी, जिसे कि आप aloo dum भी बोल सकते हैं, लेकिन aloo dum नहीं बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर छोटे वाले आलू लिए थे, बेबी पोटैटो जिसको बोलते हैं, और ये मैंने एक विसल आने तक कुकर में पका लिया है। मीडियम फ्लेम पे एक विसल लगाइएगा ना, आलू अच्छे से यहाँ पर सॉफ्ट हो जाते हैं। तब तक के लिए मैंने इधर पैन चढ़ा दिया है, क्योंकि जो स्टील के पैन होते हैं ना, अच्छे से गर्म नहीं करो ना तो उसमें जो खाना होता है ना वो चिपकने लगता है, इसलिए मैंने पहले ही चढ़ा दिया है ताकि अच्छे से गर्म हो जाए। और इधर आलू ठंडे नहीं हुए थे, लेकिन फिर भी मैं इसे छील रही हूँ, क्योंकि छोटे वाले आलू होते हैं ना, जो अगर गरम गरम में छीली जाए ना तो बहुत ही आसानी से छिल जाती है। आलू में मैं यहाँ पर प्रिक कर रही हूँ फोक से, ताकि अंदर में भी अच्छे से ग्रेवी जाए, क्योंकि छोटे वाले आलू है ना, अगर आप छोटे वाले आलू से नहीं बनाना चाहते हैं ना ये सब्जी, तो आप बड़े वाले आलू ले लें, उन्हें बॉईल करके दो तीन टुकड़ों में काट लें, उससे भी ये बन सकती है। तो एक टेबल स्पून के करीब मैंने पैन में तेल डाला है, ये सरसों का ही तेल डाला है, आप जो भी तेल खाते हो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। आलू ऐड कर दिया है मैंने, धीरे धीरे इधर आलू भुनती रहेगी, तब तक के लिए मैं इधर बाकी की ग्रेवी की तैयारी कर ले रही हूँ। तो जो आलू है ना उसे अच्छे से सुनहरा करने तक हमें भून लेना है। और इधर मैंने अदरक, मिर्च, लहसुन, लहसुन सात आठ होंगे, दो हरी मिर्चें हैं और एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा है। इसे हम क्या करेंगे, दरदरा सा पीस करके इसका पेस्ट बना करके रख लेंगे। आप चाहें ना तो इसे खलबट्टे सिलबट्टे जो भी हो आपके पास, आप यहाँ पर इसे कर सकते हैं, या फिर आप चाहें ना तो इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। तो मैंने इसे बाउल में निकाल करके साइड में रख दिया है। और अभी मैंने लिया है प्याज, तो ये छोटे ही साइज़ के प्याज थे, बहुत बड़े साइज़ के नहीं थे। तो दो प्याज लिया है मैंने, उसे भी मैं क्या करूँगी ना कि मिक्सर में एक बार चला लूँगी और इसे भी दरदरा यहाँ पर पीस करके तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से कुछ मोटे-मोटे चंक्स हैं और बारीक भी हो गए हैं थोड़े से। तो जो इधर आलू है ना वो भी धीरे-धीरे भुन रही है। मैं इसे फ्लेम को तेज़ करके नहीं भून रही हूँ, नहीं तो जो आलू है ना जल जाते हैं ऊपर से। तो मैंने इसे छोटे वाले बर्नर में कर दिया है और इधर कढ़ाई चढ़ा दी है ग्रेवी बनाने के लिए।
अभी मैंने लिया है खलबट्टा, आप चाहें तो इसे मिक्सर में भी कर सकते हैं। एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और एक बड़ी इलायची ऐड की है, तीन छोटी वाली इलायची और चार काली मिर्च। क्या करेंगे यहाँ पर ना, ये जो गरम मसाला है ना, इसे हल्का सा मोटा कुट करके तैयार करेंगे। सब्जी में डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पर इसे कूट लिया है, आप चाहें तो साबुत भी ऐड कर सकते हैं। देखिए जो छिलके थे ना इलायची के, वो मैंने हटा दिए हैं। और इधर आशीष आ गए हैं हेल्प करने के लिए। वैसे वो साइड साइड से भी हेल्प कर रहे हैं, जो कि वीडियो में दिख नहीं रहा है। कढ़ाई मैंने एक से डेढ़ टेबल स्पून के करीब तेल ऐड किया है। जीरा ऐड कर रही हूँ, दो तेज़पत्ता, थोड़ी सी हींग और ये जो गरम मसाला हमने मोटा वाला कूटा था ना, वो ऐड कर दिया है। साथ ही अदरक, मिर्च और लहसुन का पेस्ट। और हाँ, जो लोग प्याज लहसुन नहीं खाते ना, वो प्याज लहसुन को स्किप कर दे, उसके बिना भी ये सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो यहाँ पर लहसुन और अदरक का जब तक कच्चापन निकल ना जाए, हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद हमने जो प्याज पीस के रखी थी ना दरदरी सी, वो इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर लो फ्लेम पे प्याज को अच्छे से भून लेना ब्राउन होने तक के लिए। आप चाहें तो प्याज को बारीक बारीक चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पिस करके भी टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, ग्रेवी अच्छी बनती है। मैंने यहाँ पर तीन से चार टेबल स्पून के करीब दही ले लिया है, फेंट लिया है उसको और उसमें ऐड करी हूँ धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, साथ ही एक चम्मच सौंफ का पाउडर, मतलब सौंफ को धरधरा मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कूट लिया था, साथ ही कसूरी मेथी। और इसे हम क्या करेंगे ना कि फेंट लेंगे। ध्यान रहे जो दही है ना यहाँ पर खट्टी नहीं होनी चाहिए, खट्टी रहेगी ना तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा उतना। तो यहाँ पर नॉर्मल ताज़ा दही ही लीजिएगा। मसाले मिक्स करने के बाद दही को हम साइड में रख देंगे ताकि जो मसाला है ना यहाँ पर अच्छे से फूल करके तैयार हो जाए। और अब मैंने यहाँ पर तीन टमाटर लिए हैं, लाल लाल छोटे साइज़ के थे, बड़े नहीं थे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच खरबूजे के बीज और पाँच से छः काजू। और इसे हम क्या करेंगे, तीनों चीज़ों मिक्स करके इसे बारीक एकदम पीस करके तैयार करेंगे। एकदम फाइन सी प्यूरी बन करके तैयार होती है। आप चाहें तो काजू और मगज़ को अगर अलग से भी पीस सकते हैं, लेकिन उतना कम क्वांटिटी जल्दी से पिसता नहीं है और इस तरह से काम आसान भी हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक ही साथ पीस दिया है। और जब प्याज यहाँ पर भुन गए थे तो मैंने टमाटर, मगज़, काजू का जो पेस्ट था वो मैंने ऐड कर दिया है। और इसे ना लो फ्लेम पे भूनेंगे जब तक कि इसे ना जो कढ़ाई को है ना छोड़ने ना लगे, तब तक के लिए भूनना है। अगर आप ज़्यादा तेल ऐड करेंगे तो तेल भी रिलीज़ होगा, बट मैंने यहाँ पर ज़्यादा तेल यूज़ नहीं किया है, क्योंकि दही ऐड करने से वैसे भी जो सब्ज़ी है ना बहुत ज़्यादा रिच और क्रीमी बन करके तैयार होगी। उसके बाद क्या करेंगे, जो दही वाला और मसाले वाला मिक्सचर था ना वो इसमें ऐड करेंगे और लो फ्लेम पे कंटिन्यूसली इसे चलाते जाइएगा, नहीं तो जो दही है ना यहाँ पर फट सकती है। तो ध्यान रहे इसे कंटिन्यूसली चलाइएगा और दही में ना नमक मत ऐड कीजिएगा, नहीं तो दही फट सकती है।
तो यहाँ पर अच्छे से भून लिया है मैंने। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। आप चाहें तो मटर स्किप कर सकते हैं, आप चाहें तो इसकी जगह पनीर भी ऐड कर सकते हैं, जो मर्ज़ी मखाने ऐड कर सकते हैं। आलू ऐड कर दिया है भुनने के बाद, साथ ही हरे वाले मटर, थोड़े से किशमिश और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। तो ये सब्ज़ी आप बहुत तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बन कर के तैयार होती है, लेकिन aloo dum स्टाइल में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। आप इसे aloo dum भी बोल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें क्या किया ना कि पानी ऐड कर दिया है, तो थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी ऐड किया है क्योंकि मैं इसे 10 मिनट तक के लिए लो फ्लेम पे पकाऊंगी, नहीं तो जो पानी है ना एकदम सूख जाएगी और सब्ज़ी एकदम गाढ़ी सी बन करके तैयार होगी। लो फ्लेम पे मैंने इधर चढ़ा दिया है इसे। अभी मैं बनाऊंगी यहाँ पर वेज pulao. तो ये pulao मम्मी बनाती थी, बहुत सिंपल है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। मैं जनरली अव्यू के लिए बनाती हूँ, ना कोई तेल मसाला कुछ भी नहीं होता है, बट बहुत सिंपल और टेस्टी लगता है खाने में। और aloo dum के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है क्योंकि aloo dum थोड़ा सा मसालेदार ग्रेवी वाला होता है और ये एकदम फीका हल्का बहुत ही अच्छा लगता है। कढ़ाई में मैंने एक चम्मच के करीब घी ऐड किया है। छः से सात काजू को मैंने दो टुकड़ों में कर लिया है और हम क्या करेंगे उसे हल्का सा भून लेंगे। साथ ही थोड़े से किशमिश ऐड किए हैं, तकरीबन दो चम्मच के करीब, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें गाजर, बीन्स, गोभी और हरे वाले मटर ऐड किए हैं। आपको जो सब्जियां पसंद हो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये सब्जियां बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है pulao में। और हल्का सा यहाँ पर इसे भून लेंगे, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर इसे नहीं भूनना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी हल्दी और नमक। आप चाहें ना तो हल्दी स्किप कर सकते हैं, मैगी मसाला ऐड कर सकते हैं, गरम मसाला ऐड कर सकते हैं, लेकिन आज मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, थोड़ा सा अलग सा लुक भी आता है। अब यहाँ पर हल्दी नमक मिक्स करने के बाद राइस ऐड कर दिया है मैंने। राइस को मैंने आधे घंटे तक के लिए भीगने के लिए रखा था, जिससे कि जो राइस है ना अच्छे से फूल जाती है और खिली खिली राइस बन करके तैयार होती है। राइस ऐड करने के बाद मैंने इसे एक मिनट तक के लिए भून लिया है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया तीन कप के करीब पानी, क्योंकि राइस जो था ना वो डेढ़ कप के करीब लिया था मैंने, तो तीन कप के करीब पानी ऐड किया है। जस्ट आपको दुगना पानी ऐड करना है और एक बार यहाँ पर इसे मिक्स कर लेंगे और ढक देंगे। थोड़ा सा चीनी भी मैंने ऐड किया था, इससे टेस्ट और भी अच्छा आता है। सब्जी यहाँ पर बन कर के तैयार हो गई है हमारी aloo dum मटर। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। आपको देख कर के ही पता चल रहा होगा, मुझे बिल्कुल भी बोलने की ज़रूरत नहीं है। दही ऐड करने से इसमें इतना क्रीमीनेस और रिचनेस आ जाता है, मैं आपको बता नहीं सकती। ऊपर से बारीक कटा हरा धनिया ऐड किया है और यहाँ पर हमारी aloo dum मटर बन करके तैयार है। सुपर सुपर टेस्टी लगती है। आप इसे पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए, राइस के साथ खाइए, हमेशा ही आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। साथ ही मैंने यहाँ पर पराठे बनाए हैं, सिंपल वाले ट्रायंगल पराठे भी बनाए हैं मैंने।
और इधर देखिए जो राइस है ना, आठ से नौ मिनट के बाद ही एकदम लो फ्लेम पे पकाने के बाद एकदम तैयार हो गई, एकदम खिली खिली राइस हमारी बनती है। और मैं यहाँ पर थाली रेडी कर रही हूँ। और ये है आंवले की लौंजी, जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी काफ़ी टाइम पहले आप लोगों के साथ शेयर की हुई थी, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और इसके साथ ही मैंने बनाया था बूंदी का रायता और सिरके वाला प्याज। ये इजी सी रेसिपी, मतलब थाली की रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। इसके बाद का वीडियो मैंने शूट नहीं किया था क्योंकि किसी को खाना देने के बाद वीडियो शूट करना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.